ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले हमने महाराष्ट्र की बात की थी, अब बात करते हैं हरियाणा की। हरियाणा में आज तिहत्तर फीसदी मतदान जो है वो हुआ है और सबसे ज्यादा मतदान जो है वो देखने को मिला है इस बार। अब आपको ओपिनियन पोल दिखाते हैं कि किस तरीके से मतदान से पहले की तस्वीर क्या थी। हरियाणा का ओपिनियन पोल आपके सामने है। किसी को बहुमत नहीं मिल रहा है। Congress को पंद्रह सीटें मिल रही हैं, BJP को छत्तीस। साफ तौर पर नब्बे सीटें जो है कुल हरियाणा में है। आईएनएलडी के पास तैंतीस सीटें पहुंच रही हैं और अन्य के खाते में छह सीटें जो हैं वो जा रही हैं। साफ तौर पर BJP यहां सबसे ऊपर नजर आ रही है छत्तीस सीटों के साथ। ये आपको हम मतदान के पहले की किस तरीके की तस्वीर थी वो हम आपको दिखा रहे हैं। अब आपको एग्जिट पोल दिखाते हैं। कुल नब्बे सीटें जिसमें से BJP को छत्तीस सीटें जो है वो मिल रही हैं, यानी साफ तौर पर बहुमत जो है वो BJP को हासिल नहीं हो रहा है। लेकिन सबसे ऊपर इस वक्त हरियाणा में एग्जिट पोल के हिसाब से BJP बनी हुई है। Congress की अगर बात करें, सोलह जो है वो Congress को मिलने वाले हैं। और ये आपको हरियाणा के कुछ ऐसे नाम आपको दिखा रहे हैं जिनकी साख जो है वो दांव पर है। कैप्टन अजय यादव Congress की तरफ से चुनावी मैदान में हैं और रेवाड़ी सीट से ये चुनाव लड़ रहे हैं। साफ तौर पर साख जो है वो दांव पर है इस वक्त। भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करें, अनिल विजय अंबाला कैंट से चुनावी मैदान में उतरे हैं और इस बार अग्नि परीक्षा जो है वो कही जा सकती है BJP के लिए। आईएनएलडी की तरफ से अशोक अरोड़ा थानेसर सीट से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा Congress मढ़ी सांपला से किलोई से ये सीट से लड़ रहे हैं। साफ तौर पर हरियाणा के मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो हैं वो अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, क्योंकि इस बार जिस तरीके की तस्वीर बन रही है तो Congress की हालत जो है बुरी नजर आ रही है। एचजेसी चंद्रमोहन बिश्नोई जो है वो नलवा सीट से चुनावी मैदान में है और दुष्यंत चौटाला की अगर बात करें तो उचाना सीट से चुनावी मैदान में है और आईएनएलडी के उम्मीदवार हैं। तो कहीं ना कहीं यह कहा जा सकता है कुछ ऐसे नाम हम आपको दिखा रहे हैं जिनकी साख जो है वो दांव पर है। किरण चौधरी Congress की तरफ से ये चुनावी मैदान में है और तोशाम से ये अपनी किस्मत आजमा रही हैं। Congress की तरफ से कुलदीप शर्मा गन्नौर सीट से इस बार चुनावी मैदान में उतरे हैं और कहीं ना कहीं Congress के लिए अग्नि परीक्षा जो है वो भी नजर आ रही है। कुलदीप बिश्नोई आदमपुर सीट से सामने है। साफ तौर पर गठबंधन टूटने के बाद अब बहुत बड़ी परीक्षा सामने नजर आ रही है। मनोहर लाल खट्टर BJP की तरफ से चुनावी मैदान में उतरे हैं और करनाल सीट से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं।
ओपी धनखड़ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चुनावी मैदान में है और बादली सीट से इस बार जनता के सामने पहुँचे हैं और जनता ने क्या फैसला किया उन्नीस तारीख को मालूम चल जाएगा। कैप्टन अभिमन्यु BJP की तरफ से नारनौंद सीट से चुनावी मैदान में उतरे हैं और रणदीप सुरजेवाला कैथल सीट से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और Congress की तरफ से चुनावी मैदान में नजर आ रहे हैं और Congress की अगली सावित्री जिंदल जो है वो भी चुनावी मैदान में है, हिसार सीट से अपनी किस्मत आजमा रही है। साफ तौर पर ये वो बड़े नाम हैं, वो बड़े दिग्गज हैं जिनकी किस्मत जो है आज ईवीएम में कैद हो गई है। एचजेसी की तरफ से रेणुका बिश्नोई जो है वो हांसी सीट से चुनावी मैदान में उतरी हैं। और आगे अगर बात करें जन चेतना पार्टी की तरफ से अंबाला सीट से विनोद शर्मा जो है वो जनता के सामने हैं और आज जनता ने इनका भी किस्मत का फैसला जो है वो ईवीएम में कैद कर दिया है। आईएनएलडी की तरफ से अभय चौटाला इलानाबाद सीट से चुनावी मैदान में उतरे हैं। और हमारे साथ न्यूज रूम में हमारे सहयोगी सुमित लगातार जुड़े हुए हैं और उनके साथ एक बड़ा पैनल जो है वो मौजूद है।
बिल्कुल, जिस तरीके से हमने अभी महाराष्ट्र की पूरी परिस्थितियाँ बताई, किस तरीके से परिस्थितियाँ अब महाराष्ट्र की हो सकती हैं, अब बात हरियाणा की कर लेते हैं। हरियाणा में भी कहीं ना कहीं जो झुकाव है वो BJP के लिए ज्यादा फायदेमंद नजर आ रहा है, लेकिन इन तमाम सर्वेज की बात कर रहे हैं, ओपिनियन पोल की या एग्जिट पोल की, इन पूरे एग्जिट पोल्स में महाराष्ट्र में भले ही BJP का वर्चस्व दिख रहा है, लेकिन हरियाणा में आईएनएलडी बिल्कुल पीछे पीछे नजर आ रही है, यानी कि टक्कर वहां पर आईएनएलडी और BJP के बीच में तकड़ी देखने को मिल सकती है। बहरहाल हमारे साथ खास मेहमान भी जुड़ चुके हैं, इसमें अवनेंद्र ठाकुर साहब वरिष्ठ पत्रकार और साथ ही साथ रणदीप हंगस साहब भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, मेरे साथ जुड़ रहे हैं। आरबी उपाध्याय साहब राजनीतिक विश्लेषक मेरे साथ जुड़ रहे हैं। सबसे पहले मैं अवनेंद्र साहब आपके पास आना चाहता हूं। हरियाणा की राजनीति को आपने करीब से देखा है, लेकिन इस बार जो चुनाव चल रहे हैं इसमें चाहे चौटाला का मुद्दा हो, काफी दिलचस्प देखने को मिला है, BJP जो अपना अस्तित्व कई बार तलाशती नजर आती थी हरियाणा में, इस बार पूर्ण बहुमत की बात की जा रही है। आपका एनालिसिस क्या कहता है, या फिर ये जो तमाम एग्जिट पोल या सर्वे सामने आ रहे हैं ये किस ओर इशारा करते हैं आपके हिसाब से, ये मोहर लगेगी इन पर?
देखिए, मुझे अभी भी स्थिति बहुत स्पष्ट नजर नहीं आ रही है। जैसा कि आपने खुद देखा एग्जिट पोल में कि किसी एक को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलने जा रहा है। आप उन हालात पर क्यों नहीं सोचते? आप उस समय का आप आकलन करिए, सारी बातों को आप छोड़िए, क्योंकि निश्चित तौर पे BJP ने इस बार बहुत दमदार उसमें आप कह सकते हैं वापसी की है, या इससे पहले BJP का इससे बढ़िया परफॉर्मेंस हरियाणा में कभी नहीं रहा। आप इसको इस रूप में मैं देखता हूं, वहां तक BJP के लिए संतुष्टि की बात है। लेकिन जिस ढंग से छोटे से राज्य में 90 विधानसभा सीटों में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने बिल्कुल दिलचस्पी लेकर वहां पर दौरा किया और उसके बावजूद भी स्पष्ट बहुमत नहीं आया। ये एक बहुत बड़ा अहम प्रश्न, अगर नहीं आता स्पष्ट बहुमत तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा होगा। आप उन मुद्दों पर सोचिए, क्योंकि जो मतदान होना था वो हो गया। आप पीछे की सोचने को आप मत जाइए, आप आने वाले समय की आप सोचिए। नंबर एक। नंबर दो में अगर मान लीजिए आज एक मजबूत विपक्ष के स्थिति में Congress हो, Congress आप पंद्रह आप दिखा रहे हैं, Congress को पंद्रह दिखा रहे हैं, मैंने भी हरियाणा का दौरा किया, लेकिन वाकई मुझे भी Congress के पंद्रह तक सिमटने की उम्मीद मुझे भी नहीं थी, मुझे भी नहीं थी, क्योंकि कई मुद्दे लोकल थे, कई उसके चाहने वाले थे, लेकिन अंत अंत तक जनता ने बिल्कुल अपना पत्ता नहीं खोला। वहां के इलेक्शन का मैं आपको सबसे बड़ी बात बताऊं कि जनता ने अंत अंत तक बिल्कुल पत्ता नहीं खोला, क्योंकि एक ही क्षेत्र के दो बड़े प्रत्याशियों के साथ मैं बिल्कुल समझिए चुपचाप घूमा हूं एक लेमन की तरह।
यानी स्पष्ट बहुमत की परिस्थितियां किसी के सामने नहीं है। आरबी उपाध्याय साहब, दिल्ली अभी जो है हाल ही में जब दिल्ली में चुनाव हुए त्रिशंकु वाली परिस्थितियां बन गई थी, हरियाणा में वैसा नहीं हो जाएगा?
देखिए, हरियाणा में ऐसी उम्मीद दिख रही है, लेकिन ये अभी ये कहना बहुत जल्दी होगा कि भी त्रिशंकु बनेगी या वो भी मेजोरिटी में आएगी। और BJP के लिए अगर मान त्रिशंकु भी बनती है तो एक विन विन पोजीशन BJP के लिए कल भी थी और आज भी है एक्चुअल में, कि भी चार से लेके मान लीजिए आज आप छत्तीस दे रहे हैं तो छत्तीस फिर भी बत्तीस की उसको विनिंग है एक्चुअल में। और Congress के लिए जहां चालीस थी वहां पंद्रह मिल रही तो उसको हार है। हाँ, इनेलो का है, लेकिन गवर्नमेंट के बारे में अभी तो ये कयास लगाया जाए, जो उम्मीद है कि भी ऐसा ऐसा होगा। मुझे लग रहा है कि BJP को वहां बहुमत, बहुमत के नजदीक पहुंचे।
रणदीप साहब, आपको क्या लगता है कि अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi लगातार रैलियां करते हैं, उन्होंने लोकसभा चुनाव में भी की, वहां की परिस्थितियां भी बदली, आपको लगता है कि जो वहां का वोटर है, जिसमें खासकर अगर मैं जातिगत वोटिंग की बात कर लूं, हरियाणा उन राज्यों में से आता है कहीं ना कहीं जहां पर वो इंपैक्ट सबसे ज्यादा देखने को मिला है, चाहे जाट वोटर की बात कर ली जाए, क्या वहां का वोटर बिना किसी पार्टी का चेहरा, किसी उम्मीदवार का चेहरा देखे हुए सिर्फ मोदी को इसलिए वोट कर देगा क्योंकि सौ दिन की सरकार में मोदी ने बड़े बड़े काम कर रहे हैं और उस बात का वो जिक्र कर रहे हैं?
नहीं नहीं, मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता, क्योंकि हरियाणा का वोटर है वो जरूर चाहता है कि उसकी पहुंच डायरेक्ट उस लीडर तक हो जिसको वो वोट दे रहा है। और BJP के पास ऐसा कोई चेहरा प्रदेश में नहीं था मुख्यमंत्री का। ये मोदी का करिश्मा ही होगा अगर लोगों ने उसको वोट दिया है बगैर किसी पर, ए, लोकल चेहरे के, तो ये करिश्मा ही होगा अगर उनको वोट दिए। नहीं, लोकल चेहरे Congress के पास भी हैं और BJP के उसके पास भी हैं।
ठीक, ये चेहरा अगर आप लोग सामने नहीं करते हैं दिनेश जी BJP की तरफ से, तो ये कमाल ही होगा कि वहां की राजनीति में जो वहां का वोटर है वो आगे बढ़कर बिना किसी चेहरे के सिर्फ मोदी को चेहरे को वोट दे दे।
निश्चित तौर पर आज ऐसी परिस्थिति बनी। देखिए, परिवर्तन का दौर है, बार बार निवेदन मैं करता हूं, पता नहीं लेकिन कभी कभी मेरे राजनीतिक समीक्षकों को क्या हो जाता है या मैं नहीं समझ पाता हूं या मुझे लोग समझा नहीं पाते होंगे। आप कह रहे हैं हरियाणा में कोई एग्जिट पोल नहीं, आप सारे एग्जिट पोल देखे हैं। हम फिर जाना चाहता हूं कि आपको 50 से उनसठ सीटें मिल रही हरियाणा में दिखाई, एक एग्जिट पोल जाइए ना चाणक्य के साथ, आप कहां हैं? स्पष्ट बहुमत मिलता दिखाई दे रहा है। और मोदी की बात आप करें, कह रहे कि हरियाणा में जाति का कॉम्बिनेशन बहुत ज्यादा है। मैं उत्तर प्रदेश से आता हूं, उत्तर प्रदेश से ज्यादा हरियाणा में जात की बात नहीं की जाती है, लेकिन उत्तर प्रदेश में मोदी जी का करिश्मा देखिए, आप 80 में तिहत्तर सीटें, और मैं तिहत्तर नहीं मानता, मैं इसको 80 में 80 सीटें मानता हूं और सिद्ध कर सकता हूं। अगर हम 80 की 80 सीटें, जहां बसपा का भी एक अपना जातिगत वोट बैंक है, जहां सपा का अपना एक जातिगत वोट बैंक है, वहां अगर जाति समीकरण टूट सकते हैं तो हरियाणा में भी टूटेगा और महाराष्ट्र। अभी चर्चा आप कर रहे थे पिछले सेगमेंट में, आप कह रहे थे कि वहां गड्ढे हैं भरेंगे, अरे पहले जरूरत है उन गड्ढों की सफाई, अगर ऊपर भर देंगे ना तो फिर गड्ढे हो जाएंगे। अब मोदी जी सफाई करने में बहुत बढ़िया है।
ठीक ठीक है, मोदी मोदी ने चेहरा नहीं प्रोजेक्ट किया है, BJP ने चेहरा प्रोजेक्ट नहीं किया है, लेकिन जातिगत राजनीति की जो बेड़ियां हैं वो इस बार टूटेंगी। दुष्यंत जी, हुड्डा साहब भले ही पूरी कोशिश कर लें।
नहीं, आपका सोचना ऐसा हो सकता है। और दूसरा, आप एग्जिट पोल की बात कर रहे हैं तो एग्जिट पोल के जो रिजल्ट्स होते हैं और जो एक्चुअल रिजल्ट होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, हकीकत से काफ़ी अलग भी होते हैं। दूसरा एक और भी चीज़ है कि मैं एक बात से आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, चैनल के माध्यम से पूछना चाहता हूँ कि पार्लियामेंट इलेक्शंस में क्या पार्लियामेंट इलेक्शन और जो लोकल इलेक्शंस हैं, क्या स्टेट्स के इलेक्शन डिफरेंट नहीं है? क्या उसके मुद्दे अलग नहीं है? और क्या उसमें ज़रूरी नहीं होता, आप ज़रूरी नहीं कि आप किसी को सीएम आप प्रोजेक्ट करें या आप किसी को मिनिस्टर प्रोजेक्ट करें, लेकिन फिर भी लीडर्स नज़र आने चाहिए स्टेट में कि भाई वो स्टेट के लीडर्स कौन हैं और कौन लोग इस स्टेट को लीड करेंगे, चाहे वो मंत्रिमंडल के रूप में हो, वो मंत्रिमंडल क्या हो, लगभग उस तरह के दस पाँच फेस, दो चार फेस नज़र आने चाहिए। पिछले बार जब आप मुझसे, हम लोग डिस्कशन में थे, आप लोग यही सवाल कर रहे, तब भी मैंने ये प्रश्न उठाया था, लेकिन इसका कोई आंसर आया नहीं था। मैं आज भी आपसे एक बात कहता हूँ कि दोनों स्टेट्स में अगर फिर भी वैसे ऐसा है नहीं, क्योंकि जो अभी मैं सुन रहा था कि भाई वो इस बार कुछ बदला हुआ है, 73% पोलिंग इस बार हुआ है, 73% पिछले बार हुआ था, सेम ही पोलिंग है, कोई बात ऐसी नहीं है। लेकिन हाँ, एक बात फायदा है कि कुछ भी सीट, चाहे दो सीट चाहे दस सीट फालतू मिले BJP को, जो मिलेगा उसका फायदा ही फायदा है। लेकिन BJP वहां सरकार फॉर्म करने नहीं जा रही है।
बिल्कुल BJP सरकार फॉर्म करेगी नहीं करेगी सवाल इस पर भी है, लेकिन आइए उससे पहले हरियाणा का जो एग्जिट पोल या ओपिनियन पोल जो है वो क्या कुछ कह रहे हैं वो आपको दिखा देते हैं। इस तस्वीर पर आइए आपको दिखाते हैं। ये पूर्वी हरियाणा का एग्जिट पोल आप देख रहे हैं इस वक्त। BJP आठ सीटों पर, तेईस में से आठ सीटों पर जो है कब्जा जमाएगी। Congress हालांकि अगर पूर्वी हरियाणा की बात कर ली जाए एग्जिट पोल के हिसाब से तो दस सीटें आईएनएलडी के हिस्से में पांच आ रही हैं और हज का जो है वो सुपड़ा साहब उसका हो रहा है, अन्य के खाते में भी कुछ यहां पर जाता हुआ नहीं दिख रहा है। तो ये एग्जिट पोल पूर्वी हरियाणा का, तो यहां पर जो परिस्थितियां हैं वो जरूर कुछ संभली हुई Congress के लिए नजर आ रही हैं।
वहीं उत्तरी अगर हरियाणा की बात करें तो एग्जिट पोल का कहना है कि 18 में से 11 सीटें यहाँ पर BJP ले जाएगी, तो काफी आगे Congress के लिहाज से भी, क्योंकि दो सीटें Congress के हाथ में आ रही है, आईएनएलडी पाँच सीटों पर BJP के मुकाबले आधा जरूर यहाँ पर आंकड़ा लगभग छूने की कोशिश की जा रही है। हजका की परिस्थिति यहाँ पर भी खराब है, अन्य खाते में कुछ नहीं जा रहा है, तो उत्तरी हरियाणा से BJP के लिए अच्छी खबर यहाँ पर हो सकती है एग्जिट पोल के हिसाब से। वहीं अगर दूसरे हिस्से की बात करें हरियाणा के, तो दक्षिणी हरियाणा का BJP तेरह सीटें तेईस में से, तो काफी बेहतर परिस्थितियाँ यहाँ पर दक्षिणी हरियाणा के हिसाब से भी। आईएनएलडी सात सीटें, Congress के हिस्से में यहाँ पर सिर्फ एक सीट आ रही है और अन्य के हिस्से में सिर्फ दो सीटें। हजका का सुपड़ा साफ यहाँ हो रहा है, तेईस सीटें हैं, महत्वपूर्ण कहा जा सकता है दक्षिणी क्षेत्र में BJP के, यानी दो क्षेत्र ऐसे इस वक्त हरियाणा के लिहाज से अगर बात की जाए तो BJP को यहां पर एग्जिट पोल में फायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो वहीं एग्जिट पोल पश्चिम हरियाणा का BJP की चार सीटें, Congress की तीन, आईएनएलडी पंद्रह। यहां पर कहीं ना कहीं ये जो पीछे लॉस हुआ है बाकी क्षेत्रों में, यहां कवर किया है आईएनएलडी ने। हजका सिर्फ तीन और अन्य के खाते में एक, छब्बीस सीटें हैं, महत्वपूर्ण ये है। आईएनएलडी पंद्रह लेकर जा रही है। पश्चिमी हरियाणा आईएनएलडी को फायदा पहुंचा सकता है अगर एग्जिट पोल पर नजर बनाई जाए, और BJP यहां पर हालांकि पिछड़ी हुई नजर आ रही है। Congress और BJP की परिस्थितियां पश्चिमी हरियाणा में लगभग एक जैसी यहां पर नजर आ रही हैं। लेकिन एग्जिट पोल के लिहाज से अगर देखा जाए तो जो चेहरा है जिसकी बात की जा रही है, जिसको कहा जा रहा है कि BJP के पास चेहरा नहीं था, मुद्दे हालांकि गौण हुए हैं, बार बार मैं इस बात को दोहरा रहा हूं, BJP का जो चेहरा सामने नहीं आया है उस चेहरे के अलावा BJP क्या अंदर कुछ और प्लानिंग कर रही है? BJP चेहरा आगे नहीं कर रही है। मोदी मंजे हुए नेता हैं, ऐसे तो किसने फैसला नहीं किया होगा पार्टी ने कि हम चेहरा आगे नहीं करेंगे। जहन में क्या चल रहा है BJP के? जो जाट वोटर, एक ऐसा स्टेट जहां पर जातिगत राजनीति की बात जरूर की जाती है, हरियाणा में हम जाट वोटर को साइडलाइन नहीं कर सकते, हमें उसके बारे में सोचना पड़ेगा। और जाट वोटर जो है या फिर जो देहात के क्षेत्र हैं वो अपने नेता से सीधा कॉन्टैक्ट बनाना चाहते हैं, फिर भी BJP एक नेता सामने नहीं लाती है, क्या कारण?
देखिए सुमित जी, इसको मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड में जाता हूँ। मोदी साहब जब से प्राइम मिनिस्टर आए हैं और सिंगल हैंडली जैसे मेजोरिटी लेके आए हैं, उनके माइंड में जैसे ही वो विदेश का दौरा करके आए हैं, मुझे लग रहा है कि कुछ राजनीतिक पंडितों ने भी कुछ ये शेयर किया है कि इन्होंने क्या किया कि इनके माइंड में आ गया कि हिंदुस्तान के अंदर अब सिर्फ दो नेशनल पार्टी रहनी चाहिए, BJP और Congress. जो रीजनल पार्टीज है उनको किसी तरीके से डैमेज किया जाए, उनकी एग्जिस्टेंस को खत्म किया जाए, उनको डेंट किया जाए। इसीलिए इन्होंने सबसे अपना पुराना गठबंधन महाराष्ट्र में और हरियाणा में तोड़ा, जिसका खामियाजा BJP को भुगतना पड़ेगा। मेरा अपना जो एनालिसिस है, हरियाणा भी क्लियर तरीके से सरकार नहीं बना पा रहे हैं, वहां भी हंग हो गई है, मतलब नजदीक पहुंच जाएंगे, उस फिगर के आसपास पहुंच जाएंगे, बट मैजिक फिगर नहीं मिलेगा। वही हाल महाराष्ट्र में हुआ। ये तो हुआ ओवरऑल इनकी स्ट्रेटेजी का, मोदी साहब के माइंडसेट का। दूसरी बात, हरियाणा का जो अब इलेक्शन आ गया, इलेक्शन हरियाणा का लड़ा जाता अब चौधर के ऊपर। भूपेंद्र सिंह हुड्डा अगर सरकार लेके आए वो अपनी चौधर के ऊपर लेके आए कि रोहतक की चौधर हमारी चौधर। अब रोहतक की अगर चौधर की बात ही हुडा साहब ने दस साल राज किया। अब देखिए रामविलास शर्मा साहब चाह रहे हैं कि भी चौधर हमारे पास महेंद्रगढ़ में, साउथ हरियाणा में, दक्षिण हरियाणा में आए। उधर से मनोहर लाल खट्टर साहब कह रहे हैं हमारे पास उत्तर हरियाणा में आए। मतलब वीरेंद्र सिंह जी कह रहे हैं कि हमारे पास बांगड़ के अंदर आनी चाहिए। जो हरियाणा की लड़ाई है ना वो एक छोटा सा स्टेट है और मोदी साहब ने वहां पे ग्यारह रैली की है और सबको बैलेंस की है। हर किसी की रैली में जाके उनको प्रोजेक्ट करने के लिए सीएम की। और बार बार देखिए हरियाणा में एक चीज आप बड़ा नोट किए, मोदी साहब का कॉन्फिडेंस लेवल और मोदी साहब की बॉडी लैंग्वेज इतनी कॉन्फिडेंट नहीं थी। बार बार लोगों से अपील की कि क्या लंगड़ी सरकार मत बनाना, मुझे ऐसा मत मजबूर कर देना कि मुझे तिहाड़ वालों की सपोर्ट की जरूरत पड़े, कृपया करके मेरी सरकार जो भी बनाए।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं वो जो कॉन्फिडेंस है वो उस पर कहीं ना कहीं सवाल है। लेकिन प्रधानमंत्री Narendra Modi अगर चेहरा आगे नहीं कर रहे हैं, BJP अगर चेहरा आगे नहीं कर रही है, सवाल यह है कि वो क्या सोचा जा रहा है अंदर, अंदर खाने क्या चल रहा है। लेकिन आईएनएलडी जो चौटाला के बारे में कहा जा सकता है कि हरियाणा में तो कम से कम एक गेम चेंजर बन सकते हैं, वो गेम चेंजर जिसने आखिर तक कहीं ना कहीं लड़ाई लड़ ली है, अपना काम कहीं ना कहीं क्या प्रोफेसर साहब जो चौटाला ने लास्ट वक्त तक कर लिया था, अगर इस वक्त जो तमाम ओपिनियन पोल, एग्जिट पोल या तमाम सर्वे जो इशारा कर रहे हैं, लगभग टक्कर में कहीं ना कहीं BJP के इस वक्त आईएनएलडी नजर आ रही है। ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री बने ना बने, आईएनएलडी सत्ता में आ सकती है, ऐसा तो निशाना वो देकर गए हैं।
सुमित जी, आपके यहाँ बारह सितंबर को जब अनाउंस हुआ था इलेक्शन तो आपके स्टूडियो में ही चर्चा हुई थी। मैंने कहा था देखिए हरियाणा में हंग असेंबली होगी, वो आपको अब भी दिख रहा है। महाराष्ट्र में दिनेश जी भी थे, जब चर्चा हो रही थी कि देखिए अगर आप शिवसेना से अलायंस तोड़ेंगे तो आपको भी दिक्कत आ जाएगी, दिक्कत आ गई। अब सवाल यह है कि हमें खुशी इस बात की होती कि जैसे केंद्र में बहुमत की सरकार बनी, राज्यों में भी बहुमत की सरकार बनती और एक गठबंधन जुगीन युग का अंत हो जाता, लेकिन ऐसा होता दिखता नहीं मुझे। दोनों जगह गठबंधन की सरकार बनेगी। हरियाणा में जैसा मैंने पीछे भी कहा था आपको कि लास्ट में BJP ने एक बहुत बड़ी गलती की, चौटाला जी को जेल भेजना नहीं चाहिए था, वो आज भेज देते शाम को, कोई दिक्कत नहीं आती। दो दिन पहले भेज के, के चौटाला को सपति फैक्ट्री उन्होंने दे दिया, तो कुछ सीटों तो इन्होंने बढ़ा दी और दूसरा चौटाला खूब उसका इस्तेमाल किया। देखो जी अस्सी साल बुढ़ा को जेल भेज दिया और बीमार हो गया, होया या बीमार नहीं अलग बात है।
जवाब मैं पहले जवाब ले लेता हूं दिनेश जी से, उंगली भी यहां पर उठा रहे हैं, जवाब ले लेते हैं दिनेश जी। दिनेश जी,
दो सवाल। एक तो पहली चीज जो हमारे भाई कह रहे हैं कि भाजपा को जेल नहीं भेजना चाहिए था, तो अदालत ने भेजा है, पहली बात। और दूसरी चीज पे आइए, अभी कुछ साथी हमारे कह रहे थे कि जो राज्य के मुद्दे होते हैं वो केंद्र के मुद्दे नहीं होते हैं। इस बार चुनाव में जितने पैनल में लोग बैठे हुए हैं, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप गौर करिएगा, इस बार केंद्र के भी मुद्दे वही थे और राज्य के भी मुद्दे वही हैं। केंद्र के मुद्दे थे भ्रष्टाचार, आज राज्य का भी मुद्दा जो है भ्रष्टाचार है दोनों राज्य में। हरियाणा का भी जो मुद्दा लड़ा गया, चुनाव लड़ा गया, वो भ्रष्टाचार पर चुनाव लड़ा गया, वो कानून व्यवस्था पर चुनाव लड़ा गया। जो महाराष्ट्र पर चुनाव लड़ा गया वो भ्रष्टाचार और कानून व्यवस्था पर लड़ा गया। आप कह रहे हैं कि हरियाणा में कान-, कानून व्यवस्था सुधरी है। अभी अभी कुछ दिन पहले हमने देखा था किसी चैनल पे कि मुख्यमंत्री को थप्पड़ पड़ा था। जिस राज्य में मुख्यमंत्री को थप्पड़ पड़े वहां कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, मुझे समझ में नहीं आता। अगर मैं भ्रष्टाचार की बात अभी आज शुरू करें तो आईएलडी ने 144
तो अरविंद केजरीवाल जैसे नेता गुजरात जाते हैं उन पर भी हाथ उठ जाते हैं।
तो एक बार सुन लीजिए, वो तो है ही है भाई, लेकिन एक सुन सुन लीजिए मेरी बात, जब आप करनी और कथनी में अंतर रखेंगे तो यही होगा। और दूसरी चीज, 144 पेज की चार्जशीट आईएलडी ने राज्यपाल को दी है। हुड्डा साहब पर 10 लाख करोड़ के घोटाले का आरोप लगाया है। अगर नैतिक साहस है, अगर इन्होंने घोटाला नहीं किया है, तो मैं आपके चैनल के माध्यम से कहता हूं कि Congress को हुड्डा जी को मानहानि का दावा करना चाहिए। अगर आप मानहानि का दावा नहीं करते हैं तो आपकी संलिप्तता उसमें है। कहिए एक एक घोटाले का मैं नाम लेके बताऊं कि कितने उनके फ्लैट, उन्होंने बताया है, सिर्फ हरियाणा दिल्ली में नहीं, उनके कहां फ्लैट नहीं है, कहां जमीन नहीं है, किस रियल इस्टेट में उनके शेयर नहीं है। तो मुद्दा इस बार सिर्फ यही मैं सुमित जी कहना चाहता हूं कि मुद्दा एक था, मुद्दा एक था भ्रष्टाचार, और वो भ्रष्टाचार का समूल नाश करना ही हम बार बार निवेदन कर रहे हैं कि मोदी जी का एक ही सपना है कि सरकार किसी को हो, लेकिन भ्रष्टाचारियों की सरकार ना हो। जो लोकसभा की कमी रह गई थी ना इस विधानसभा में।
ठीक है दुष्यंत जी, जो लोकसभा चुनाव में कमी रह गई है वो अब पूरी करना चाहते हैं मोदी, इसलिए पूरी तरीके से कैंपेनिंग की जा रही है।
नहीं, ऐसा नहीं है। मोदी जी क्योंकि इतने दिन में कुछ परफॉर्म नहीं कर पाए, जो वादे वो करके आए थे उन वादों को पूरा नहीं कर पाए, और जो कथनी और करनी में जो अंतर था, जो गुमराह उन्होंने देश की जनता को किया था, जो ऐसे स्वप्न दिखाए थे जो पूरे कभी नहीं हो सकते, उनकी पुनरावृत्ति वो इन स्टेट्स इलेक्शन में करना चाहते थे। क्योंकि वहाँ लीडर्स नहीं थे तो इसलिए खुद उनको जाना पड़ा, जो उन्होंने माना भी, बोले आज मुंडे होते या दूसरे लीडर्स के नाम ले रहे थे, अगर वो होते तो हमें यहाँ आना नहीं पड़ता, तो उनके पास लीडर्स थे ही नहीं। दूसरा, अगर भ्रष्टाचार की बात है, जो भी ये भ्रष्टाचार का की बात कर रहे हैं, बहुत कर रहे हैं, पार्लियामेंट में भी इन्होंने भ्रष्टाचार की बात कही थी, तो अब तो सरकार इनके पास है, 138 दिन 40 दिन की सरकार इनके पास है, तो ये चाहें जो करें। दूसरा, स्टेट्स की बात है, स्टेट्स में जब एक मुद्दे की बात आई थी तो उसके लिए मुख्यमंत्री ने साफ कहा है, मुख्यमंत्री ने कहा है कि आप पे कुछ है तो आप लेके आइए, और फिर जो चीज अगर आप आश्वस्त हैं कि आपकी सरकार आ रही है तो आप पे रास्ता भी है, केंद्र में भी आपका रास्ता है और आपका स्टेट्स में भी रास्ता है। दूसरा, मैं नहीं समझता कि यहाँ जो प्रबुद्ध समाज जो भी बैठा हुआ है, आप लोग हैं या दूसरे लोग हैं, शायद दिनेश जी भी सहमत होंगे इस बात से कि मुद्दे स्टेट के स्टेट के भी होते हैं, उसमें कुछ आप सेंटर के कुछ मुद्दे हो सकते हैं, लेकिन आप गुमराह करने के लिए कुछ मुद्दे जोड़ भी सकते हैं।
ठीक है, ठीक है। एक एक चीज एक चीज यहां पर जो कही जा रही है कि अभी कुछ देर पहले नवीन जिंदल साहब की जो प्रतिक्रिया आई थी, इसमें उन्होंने कहा कि कुछ लोग बहका रहे हैं और जो हमारे काम हैं वो जनता तक नहीं पहुंच पाए। क्या कहना चाहते हैं जिंदल साहब? एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद दिखाएंगे आपको हरियाणा की 2009 की परिस्थिति और नेता क्या कुछ कह रहे हैं। एक ब्रेक, तुरंत लौटते हैं।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। लगातार हमारे हरियाणा की बात कर रहे हैं। हरियाणा में किस तरीके से आज मतदान हुआ है वो आपको बता दें। आज तिहत्तर फीसदी मतदान जो है वो हरियाणा में हुआ है। साफ तौर पर इतिहास जो है वो रचा गया है। सारे रिकॉर्ड जो है वो मतदान में तोड़ दिए गए हैं। अब आपको हरियाणा का ओपिनियन पोल दिखाते हैं कि किस तरीके से मतदान के पहले क्या आंकड़ा था। किसी को भी बहुमत नहीं मिल रहा है। नब्बे सीटें हैं हरियाणा में, जिनमें से Congress को पंद्रह और BJP को छत्तीस सीटें मिल रही हैं। आईएनएलडी तैंतीस और अन्य के खाते में छह जा रही हैं। साफ तौर पर BJP और आईएनएलडी दोनों जो हैं वो आसपास नजर आ रहे हैं, लेकिन बहुमत किसी को नहीं मिल रहा था। ये शुरुआत की बात है, ओपिनियन पोल थी। अब एग्जिट पोल पर नजर डालिए। नब्बे सीटें BJP के पास छत्तीस सीटें पहुंच रही हैं, Congress को सोलह सीटें मिल रही हैं, आईएनएलडी बत्तीस, हजका बीएल तीन सीटों के साथ काबिज है और अन्य को तीन सीटें मिल रही हैं। कुल मिला के इसमें भी अगर बात करें BJP जो है वो छत्तीस का आंकड़ा जो है उससे मिल रहा है। हमारे साथ न्यूज रूम से लगातार सुमित बने हुए हैं, जिनके साथ एक बड़ा पैनल जो है वो मौजूद है। सुमित।
बिल्कुल, जिस तरीके से तमाम ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल ये इशारा कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं हरियाणा के अंदर BJP और आईएनएलडी टक्कर की पार्टियां इस वक्त नजर आ रही हैं, तो सवाल यह है कि क्या ये ही परिस्थितियां जो दिल्ली में थी वो हरियाणा में देखने को मिल सकती हैं? क्या त्रिशंकु वाली परिस्थितियां बन सकती हैं? क्योंकि कंफ्यूजन तमाम जो सर्वे हैं इस वक्त सामने ला रहे हैं। और साथ ही साथ एक क्वेश्चन जो कहीं ना कहीं तमाम लोगों के जहन में है, जब से बादल आईएनडी के मंच पर दिखे हैं, क्या ये सूत्रधार के तौर पर वहां पर गए हैं या फिर आईएनएलडी और BJP या फिर बादल के या तमाम उनके गठबंधनों के बीच में एक क्वेश्चन मार्क लगा है, जो एकला चलो की जो नीति अब तक BJP की तरफ से अपनाई गई है, ये उसका आगे का एक्सपेंशन है। बहरहाल उससे पहले आपको 2009 की परिस्थितियां दिखा देते हैं कि 2009 में किस तरीके से परिस्थितियां रही थी हरियाणा के अंदर। अगर पश्चिमी हरियाणा की बात कर ली जाए तो आईएनएलडी 12 सीटों पर थी, Congress के पास सात थी, हजका तीन और साथ ही साथ अन्य के खाते में तीन, यानी Congress से आगे आईएनएलडी यहां पर थी। BJP सबसे पीछे इस वक्त इस तस्वीर में दिख रही है, यानी पश्चिमी हरियाणा में मात्र एक सीट, 26 में से सिर्फ एक सीट यहां पर BJP ने ली है। पूर्वी हरियाणा की अगर बात कर ली जाए तो Congress के खाते में 15 सीटें हैं, आईएनएलडी चार और साथ ही साथ हजका के साथ है दो। BJP की वही तस्वीर है, यानी 2009 में एक, अन्य के खाते में सिर्फ एक तस्वीर, यानी ये वो 2009 की तस्वीर है जिसके दम पर अब तक सरकार चल रही थी। आईएनएलडी 2009 में बेहतर कर रही थी, इस बार भी बेहतर है। आईएनएलडी के पास इस बार आठ है, Congress के पास सात, अन्य की दो और BJP वही परिस्थिति एक। तमाम तस्वीरें देख लीजिए हरियाणा की जो 2009 की है, सबसे बड़ी मुश्किल जो है BJP के सामने थी और इस बार कमबैक अगर कहा जाएगा BJP का, अगर ओपिनियन पोल की बात कर ली जाए तो वो इस वक्त BJP का कमबैक बेहतर बता रहे हैं। Congress 11, आईएनएलडी सात, अन्य तीन, BJP के पास एक। दक्षिणी भाग यानी गुड़गांव डिवीजन, BJP की यहां भी मुसीबत नजर आ रही है, Congress बेहतर करती हुई दिख रही है।
2009 की जो परिस्थिति है आईएनएलडी की 12 की जो हमने बताई पश्चिमी हरियाणा की Congress के साथ। चलिए, ये वो तस्वीर है जो 2009 में बनी थी, लेकिन अब की बार ये तस्वीर कुछ उलट बन सकती है। सवाल ये है कि ये जो तस्वीर उलट अगर उलटती है या तमाम जो सर्वे इस वक्त जो इशारा कर रहे हैं, इस तस्वीर के उलटने में सबसे ज्यादा हिस्सा किसका होगा? क्या आईएनएलडी जो लगभग 2009 वाली परिस्थितियों को ही दोहरा रही है और BJP जो Congress के इस वक्त वोट काट रही है, सवाल उस पर है। आईएनएलडी में बात करना चाहता हूं यहां पर अवनिंद्र साहब, जो आईएनएलडी का जो अब तक का वोट बैंक रहा है उस पर कहा जाता है कि जाट जो आधारित राजनीति है, ओम प्रकाश चौटाला जो है, हुड्डा साहब ने कहा कि चौधर वाली जो राजनीति है वो भी काफी ज्यादा इंपैक्ट में रहती है। आईएनएलडी का इस बार का वो चौधर वाला इंपैक्ट है या फिर इस बार जो है भावनात्मक रूप से या कहीं ना कहीं कहा जाए कि इमोशनली टच देने के लिए लास्ट में जिस तरीके से चौटाला साहब जाते हैं, कहते हैं कि मैं जान भी दे सकता हूं, जेल जाना तो बात अलग है, वो एक जो टच देकर निकल गए हैं, ये उसका इंपैक्ट भी देखने को मिलेगा।
देखिए, मैंने दुष्यंत चौटाला के कुछ कार्यक्रम कवर किए थे, वहां मैंने गांव के लोगों से कुछ बातचीत की। अब आप बिल्कुल जो सवाल आप मुझसे पूछ रहे हैं, यही सवाल मैंने वहां के गांव के कुछ लोगों से पूछने की और उनको टटोलने की मैंने कोशिश की। मैं उनकी बात बता रहा हूं, आप, आप डायरेक्ट उनकी बात सुनिए। देखिए, कहीं ना कहीं से, अ, लोग जो है इस बार चौटाला के प्रति इमोशनल है, ये बात आपको स्वीकार करना पड़ेगा। अब इसका क्या राजनीतिक विद्वेष है क्या नहीं है, हम उस पर नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन लोगों के मन में एक बात और भर दी गई है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा सरकार ने अगर विकास भी किया तो केवल एक क्षेत्र विशेष का, रोहतक का, बेरी का, झज्जर का, हमारा विकास तुम्हारा विकास नहीं किया, इसलिए अगर तुमको विकास चाहिए, डेवलपमेंट चाहिए तो तुम हमारे साथ आओ। और लोग कन्विंस हुए इस बात पर, इस मुद्दे पर कन्विंस हुए। लोगों ने, मुझे गांव के लोगों ने ये बताया कि देखिए उधर उधर की सड़क आप देखिए, यहाँ की सड़कें देखिए, वहां की बिजली व्यवस्था देखिए, हमारे गांव की देखिए। तो लोगों को कंपेरिजन करके जब बताया गया तो लोग इस बात से कन्विंस हुए। गांव के लोग, वहां चौधराहट वाली बात नहीं थी, वहां मूलभूत सुविधाओं की बात करके इनेलो ने इसको कैश किया और इसका फायदा इनेलो ने उठाया।
इनेलो को यह फायदा जरूर हो सकता है, लेकिन सवाल यह है कि BJP की तरफ से जिस तरीके से कहा गया है, जो भ्रष्टाचार की बात उठाई गई है या मोदी का चेहरा जो सुशासन की बात यहां पर की जा रही है, उसका इंपैक्ट क्या आईएनएलडी के नेगेटिव में जा सकता है? मनोहर मनोज जी, आईएनएलडी ने इस बार जिस तरीके से अपनी राजनीतिक गोटियां चलाई हैं या चिया के द्वारा खेलने की जो कोशिश की है, चौटाला साहब आते हैं, पूरा उनका जो पूरा कैंपेनिंग है वो की जाती है, लेकिन फाइनली जब पूरा वक्त लगभग खत्म हो जाता है उसके बाद वो जेल चले जाते हैं। जाते हुए कहते हैं कि मैं, मैं तमाम लोगों के लिए जान भी दे सकता हूं, जेल जाना तो क्या अलग बात है। लोगों में कहीं ना कहीं मैसेज ये गया कि चौटाला साहब तो नौकरियां दे रहे थे, वो तो वहां की जो आम जनता है, वो जो वहां के बेरोजगार हैं, उनको नौकरियां दे रहे थे, क्या वो सिंपैथी वोट नहीं मिलेगा?
देखिए, ग्राउंड Politics जो Bharat की है, हम लोग सैद्धांतिक तरीके से, ठीक है, डेमोक्रेसी के बहुत सारे कंडीशंस हैं कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, सेपरेशन ऑफ पावर होना चाहिए, और हम लोग मीडिया के और तमाम इंटेलेक्चुअल इंटेलिजेंसिया के द्वारा कहा जाता है कि जो है मोरल Politics होनी चाहिए, मूल्यों की राजनीति होनी चाहिए। लेकिन आप भारतीय राजनीति का इतिहास उठा करके देखें तो जिन राजनेताओं पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे या वो मामले यदि न्यायालय में गए और न्यायालय ने उन्हें अगर दोषी पाया तो उनके लोकप्रिय वोटों पर, उनके लोकतांत्रिक सपोर्ट बेस पर उसका कोई फर्क नहीं पड़ा। तो इससे मतलब और आशय यही निकलता है कि कहीं ना कहीं भारतीय समाज या पूरी जो लोकतंत्र लोकतंत्र में जो जन व्यवस्था है उसे नैतिकता से नहीं लेना देना, कहीं ना कास्ट, कम्युनिटी, पर्सनल फायदे, नेता के प्रति इमोशन और उसके प्रति जो एक लॉयलिटी है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए, अभी जयललिता को जो है इतनी बड़ी सजा मिली, लेकिन तमिलनाडु में लोग जो है आत्महत्याएं कर रहे हैं। आपको बिहार में लालू यादव पर कब से मुकदमा चल रहा है, लेकिन उनके कास्ट वोट वेट वोट बैंक पर असर नहीं पड़ा। तो वही स्थिति जो आप चौटाला के नजरिए से भी देख सकते हैं कि चौटाला पिछली बार भी अच्छी खासी सीट पा चुके थे, अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ उनका गठबंधन होता तो हुडा की सरकार नहीं बन पाई होती। तो इस बार भी वो जो ग्राउंड हमारी जो Politics है वो कहीं ना कहीं हरियाणा में रिफ्लेक्ट हो रही है और वो चौटाला को वो, वो वोट मिल रहा है। लेकिन जो हरियाणा में और महाराष्ट्र में जो सर्वेक्षणों में, पोल्स में और तमाम विश्लेषकों के जरिए जो भारतीय जनता पार्टी का वो उफान एक फिर बार एक बार फिर से दिखाई दे रहा है, जो कि उपचुनाव में सीधे नीचे की ओर चला गया था। भाजपा शासित राज्यों में भी उपचुनाव में शर्मनाक पराजय हुई थी भाजपा की। मोदी ने रैली की और जिस तरीके से पूरा समा जो है एक बदला है साझेदार दलों को हटाने के बाद भी, उससे यही लगता है कि मोदी की जो शब्द है विश्वसनीयता और विश्वास, सचमुच में ये उनकी जो क्रेडिट रेटिंग है देश के सारे राजनीतिज्ञों में सबसे ज्यादा है।
ठीक है, क्रेडिट रेटिंग को यहाँ पर भुनाने की कोशिश भी की गई है BJP की तरफ से, इसलिए वो ब्रांड जो है मोदी वही आगे किया गया है। मेरे साथ यहाँ पर सुदेश वर्मा साहब भी वरिष्ठ पत्रकार भी जुड़ रहे हैं। सुदेश जी, मोदी एक सुशासन के चेहरे के तौर पर BJP की तरफ से आगे किए गए, लेकिन इस वक्त जो तमाम सर्वे सामने आ रहे हैं उसमें BJP के साथ टक्कर में आईएनएलडी है। एक तरफ मोदी को सुशासन का चेहरा बनाने बनाकर आगे किया गया है, लेकिन आईएनएलडी भी पूरी टक्कर में है। जनता के जहर में जहन में क्या चल रहा है? क्या जो चेहरा आगे नहीं किया गया उसका खामियाजा तो नहीं भरना पड़ेगा BJP को?
अ, मुझे लगता है कि देखिए जो जिस सिचुएशन में BJP है, अगर आप सर्वेस की बात करें तो तीन चार सर्वेज आए हैं, आप किस सर्वे को ले रहे हैं इस पर डिपेंड करता है। अ, मुझे लगता है, मुझे कोई शक नहीं है कि हरियाणा में BJP न बल्कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि वो अपने बल पर सरकार बना पाए और महाराष्ट्र का भी वही होना है। इशू देखिए वो नहीं है, भाई साहब बता रहे थे हमारे पत्रकार साथी की जनता जो है करप्शन को एक्सेप्ट कर ली है क्या? करप्शन के खिलाफ बोलने वाला बहुत दिन के बाद एक ऐसा व्यक्ति Narendra Modi आया है जो खुद पारदर्शिता में विश्वास रखता है और खुद बिल्कुल ऑनेस्ट है। उसकी क्रेडिबिलिटी जो है ऑनेस्टी है और उसकी क्रेडिबिलिटी है गवर्नेंस और अकाउंटेबिलिटी की बात करने वाला। आज तक कोई इतने जोर से नहीं बोला और इसलिए जनता जो है एक
जो जनता सीधा अपने नेता से बात करती थी उसे वो चेहरा नहीं दिख रहा है, वो सिर्फ मोदी से जाकर सारी शिकायत थोड़ी करेंगे। अब उनको क्या लगता है, क्या जो वहां का वोटर है वो ये नहीं सोचेगा कि हम केंद्र में शिकायत करेंगे या फिर अपने मुख्यमंत्री से शिकायत करेंगे? कम से कम अगर हरियाणा की बात की जाए तो वहां का जो वोटर है वो सीधा अपने नेता से कॉन्टेक्ट बनाने की कोशिश करता है।
देखिए, आप अगर मान के चल रहे हैं कि चेहरे से वोट मिल रहा है, वोट चेहरे से नहीं, वोट एजेंडा पर मिल रहा है। कोई ना कोई तो मुख्यमंत्री होगा।
BJP का तो यही कहना है चेहरे से वोट मिल रहा है, लोकसभा चुनाव में भी और कम से कम विधानसभा चुनाव में।
आप जो मुख्यमंत्री की बात कर रहे हैं, Narendra Modi एक चेहरा नहीं है, Narendra Modi एक एजेंडा का चेहरा है और जिसको भी मुख्यमंत्री बनाया जाएगा वो उस एजेंडा पर ही गवर्न करेगा। यहाँ पर्सनल फेवरेटिज्म की बात नहीं है। आपने देखा कि जिस तरह से सरकार यूनियन गवर्नमेंट की चल रही है, काफी कार्यकर्ता भी BJP के नाराज हुए क्योंकि उनका पर्सनल काम नहीं हुआ। पर्सनल काम के लिए सरकार नहीं आती है, सरकार आती है पब्लिक के डिलीवरी के लिए। पहली बार कोई व्यक्ति जो है वो गुड गवर्नेंस की बात कर रहा है और लोगों को एक नए राजनीति प्रदेश में Bharat को ले जाना चाहता है, उसकी बात कर रहा है। और ये वोट जो है, मुझे लगता है अगर आप इस आंकड़े को मान जाएं जो सर्वे के हैं, उसके उसके फेवर में है।
एक्सेप्ट जनता करेगी जो BJP की तरफ से कहा जा रहा है, या फिर जो तमाम अब तक प्रोस्पेक्ट्स यहां पर सामने रखे गए हैं BJP की तरफ से, चाहे मोदी की बात कर ली जाए। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं यहां पर घंघस साहब कि BJP भले ही चेहरे के तौर पर मोदी को आगे कर दे, लेकिन चेहरा की जो राजनीति अब तक कही गई है, आईएनएलडी ने उस क्षेत्र में बाजी मारी है। भले ही वो एक, मैं अगर कानूनी पक्ष के तौर पर बात करूं, भले ही ओम प्रकाश चौटाला का जो चेहरा है वो मुख्यमंत्री नहीं बन सकते, वो मैं उनकी मजबूरियां समझ सकता हूं, भले ही दावे कितने ही कर रहे हैं, वो कह रहे हो कि मैं जेल में ले लूंगा शपथ, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने एक चेहरा दिया है और जनता कहीं ना कहीं अगर ओपिनियन पोल्स को हम मान ले तो उसे एक्सेप्ट भी कर रही है। इन पूरी परिस्थितियों के बीच में कहीं ना कहीं मोदी को ये जो आईएनएलडी टक्कर दे रही है, ये उसी का खामियाजा भर, भर रही है। और सवाल ये है कि जो बादल आईएनएलडी के मंच पर दिखते हैं, ये वो धागा है बांधने की कोशिश की जा रही है कि अगर बाद की परिस्थितियां ऐसे फंसती हैं तो उसी चेहरे के साथ जाकर गठबंधन कर लिया जाएगा। क्या उस वक्त सुशासन की बात नहीं होगी?
बिल्कुल नहीं सुमित जी, ये बिल्कुल लग रहा है कि अगर ऐसे ओपिनियन पोल के अनुसार रिजल्ट भी आए, जो एग्जिट पोल है उसके अनुसार, तो दोनों मिलकर सरकार बनाएंगे, ये पूरी तरह दिख रहा है। लेकिन इस टोटल वोटिंग में और मोदी जी के हरियाणा में 11 बड़ी बड़ी रैलियां करने में ये खुल के सामने आया कि BJP के लिए ये फायदेमंद रहा है। आज तक BJP बड़ी मुश्किल से ढाई के आंकड़े पर पहुंची है। 1966 में हरियाणा पंजाब से अलग हुआ था, तब से अब तक ये पहली बार है कि वो 20 को 20 का आंकड़ा पार करेगी। अगर ये ये रहे, सही रहे हुए तो एग्जिट पोल, और नहीं तो आज तक हरियाणा में 90 विधानसभा एमएलए बनते हैं और 46 चाहिए सरकार बनाने के लिए। टोटल मिला के भी उन्नीस से और आज तक टोटल मिला के भी BJP के छियासठ नहीं हुए थे।
<laughs> चलिए, BJP की जो परिस्थितियाँ पहले रही हैं, ज़ाहिर है जो अगर ओपिनियन पोल या एग्जिट पोल्स की यहाँ पर बात कर ली जाए दिनेश जी, ज़ाहिर है बढ़त तो आप लोगों को मिल रही है। आईएनएलडी एक ऐसे चेहरे को अपना मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट करती है जो इस वक्त जेल में है, गंभीर आरोप है। BJP मोदी जी को आगे करती है सुशासन का चेहरा बनाकर, लेकिन बादल साहब का अगर उनकी आईएनएलडी के मंच पर जो दिखना है वो कई गंभीर सवाल उठाता है। एक तो गठबंधन पर आपके सवाल उठ जाता है और दूसरा आगे जो गठबंधन हो सकते हैं उस पर भी कि क्या आईएनएलडी के साथ अगर ये परिस्थितियाँ नहीं बनती हैं, यानी आपको बहुमत नहीं मिलता है, तो आईएनएलडी के साथ जाएँगे आप लोग?
सुमित जी, मैं आपके इस सवाल का जवाब जरा एक प्रश्न के उत्तर के बाद देना चाहता हूँ, क्षमा कीजिएगा। अभी मनोहर जी ने एक सवाल उठाया था कि सिद्धांत की बात दूसरी है और व्यवहार की बात दूसरी है। मूल्य आधारित राजनीति की लोग बात करते हैं लेकिन करते नहीं हैं। लेकिन मैं ये बार बार निवेदन करना चाहता हूँ कि परिवर्तन का दौर है, जैसे हर क्षेत्र में परिवर्तन हो रहा है वैसे राजनीतिक क्षेत्र में व्यापक परिवर्तन हो रहा है। और एक आदमी सिर्फ मूल्यों की राजनीति की हवा बनाकर उनचास दिन की सरकार चला गया। आप कह रहे हैं मूल्यों की राजनीति की बात ही नहीं हो रही है। अब जनता इतनी मूर्ख नहीं है। आप नेता अपने आप को तेज समझे, राजनीतिक कार्यकर्ता अपने आप को तेज समझे, मुझे लगता है ये ठीक बात नहीं है। अब जनता जो है ना, वो विश्वसनीयता देखती है। पहले एक समय था कि अच्छे लोग राजनीति में आते थे, बाद में आए पैसे वाले लोग राजनीति में आए, बाद में फिर आया मसल पावर वाले लोग में आए, आज फिर अच्छे लोग राजनीति में आ रहे हैं। ये परिवर्तन का दौर है, ऐसे आप थोड़ी सोचा। और दूसरा रही बात, अब, अब आपके मैं मूल सवाल पे आता हूं। चेहरे की बात आप करते हैं, इसके पहले Congress अपना चेहरा नहीं उतारती थी चुनाव में, अगर आपको ध्यान हो। एक पार्टी वो भी थी कि जब भी वो चुनाव लड़ती तो उसका कोई चेहरा नहीं होता था। ये पहला चुनाव है, भारतीय जनता पार्टी भी एक प्रयोग कर रही है और मोदी जी प्रयोग करने में विश्वास रखते हैं, वो परिपक्व नेता हैं और एक परिवार, एक उन्होंने प्रयोग किया। इस बार एक नेतृत्व, सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है, इसमें अंगुली उठाने की कौन सी बात है? आप बताइए, जूदेव के बाद रमन, जूदेव, जूदेव के उसमें चेहरे पर चुनाव हुआ था छत्तीसगढ़ में, बाद में रमन सिंह मुख्यमंत्री बने कि नहीं? एक
दिनेश जी एक मिनट, एक मिनट, आईएनएलडी के साथ नहीं, आईएनएलडी के साथ गठबंधन बनेगा या नहीं बनेगा?
किसके साथ?
आईएनएलडी अगर ये परिस्थितियाँ बनती हैं, ये ये गठबंधन बनेगा या नहीं बनेगा?
सुमित जी, एक सुमित, सुमित जी, सुमित जी, अब समय नहीं, नहीं तो उसका भी उदाहरण दे देता, किसी दिन इस पर डिबेट हो जाए। सुमित जी, आप कह रहे हैं कि आईएलडी के साथ गठबंधन नहीं कि नहीं, हमारा भ्रष्टाचार से सीधा लड़ाई है और हम साठ सीट और तीस सीट, आप कैसे कह रहे हैं कि कांटे की टक्कर? साठ और तीस में कौन सा कांटे का टक्कर होता है, मुझे समझ ही में नहीं आ रहा है।
पैंतीस और तैंतीस का भी आंकड़ा दिख रहा है, मैं सर्वेज की बात कर रहा हूँ।
हम कह रहे हैं लेकिन हम उसके सर्वे के साथ जा रहे हैं जो सर्वे सिद्ध हुआ है अभी पिछले चुनाव में, दो चुनाव में जो सर्वे सबसे ज्यादा सिद्ध हुआ, हम उसी के साथ जाएंगे ना।
चलिए ठीक है, हुड्डा साहब, हुड्डा साहब कुछ कहना चाहते हैं। हुड्डा साहब।
देखिए सुमित जी, BJP ने अब की बार जो 90 कैंडिडेट्स को अपने को जो उतारा है, उसके अंदर से इनके खुद के जो आ, अपने कैंडिडेट्स हैं वो सिर्फ 22 हैं। BJP कैडर से सिर्फ 22 हैं। इसको दिनेश सिंह जी बिल्कुल नहीं झूठला सकते। बाकी के बाकी जो हैं, मैं बताता हूँ, सुनो, अड़सठ सिक्सटी एट उधार से लिए हुए हैं, दूसरी पार्टियों से लिए हुए हैं। उसके बाद क्या होता है, BJP के अंदर इतना बड़ा रिवोल्ट होता है, कुर्सियां क्या ऑफिस में गदर मचता है, उसको घेर लिया जाता है, धरने दिए जाते हैं। देखिए, मैं BJP की बुराई नहीं कर रहा हूं, सच्चाई को हाईलाइट कर रहा हूं। उसके बाद क्या होता है कि BJP के लोगों ने क्या किया, ये एक हुआ भी चलो चेंज करते, एक उन्होंने सीट भी चेंज करके दी है। देखिए, BJP ने कभी कोई सीट नहीं चेंज की। अब की बार हरियाणा में एक सीट को लास्ट डे जिस दिन से विड्रॉल था उस दिन चेंज करके दिया। अब हरियाणा में सुमित जी क्या हुआ, नब्बे सीटों में से कहते हैं BJP की जहां पे ये फाइट है, जहां पे इलेक्शन लड़ सकते हैं या विजिबल चेहरा, सिर्फ पैंतालीस सीटें हैं। पैंतालीस पे BJP ने इलेक्शन लड़ा और पैंतालीस से अगर आप साठ की बात करेंगे, ये तो कॉमन सेंस आदमी भी नहीं समझेगा। पैंतालीस में से आपका सर्वे बिल्कुल मुझे सही प्रतीत होता दिख रहा है कि पैंतालीस में से पैंतीस ये ले सकते हैं, बत्तीस ले सकते हैं, तीस ले सकते हैं, पैंतालीस में से साठ, मतलब इनके जो लड़ने वाले कैंडिडेट हैं। देखिए, मैं, मैं
आ रहा हूं दिनेश जी, एक मिनट, एक मिनट, आ रहा हूं। यहाँ पर ठाकुर साहब से मैं लेना पूछना चाह रहा हूं एक मिनट कि ये जो, ये जो गठबंधन वाली परिस्थितियां हैं, आईएनएलडी के साथ गठबंधन से इनकार शायद BJP लास्ट पॉइंट पे ना करे।
देखिए, हाल फिलहाल तक ये अमित शाह जी का बयान आया वहां पे रोहतक में कि चाहे कुछ भी हो जाए हम आईएनडी के साथ बिल्कुल नहीं करेंगे, समझौता नहीं करेंगे, मतलब नहीं करेंगे। तब अब भाई दिनेश जी देखिए राजनीतिक व्यक्ति हैं, एक पार्टी विशेष से जुड़े हैं, वो उनका नजरिया एक होगा, वो हम समझ सकते हैं, लेकिन हम आप एक पत्रकार की नजर से सोचते हैं। हमारा सिर्फ इतना ये कहना है, हमारा सिर्फ इतना कहना है कि इस इस वक्त जो राजनीति चल रही है, जो लोकतांत्रिक स्थिति है, उसमें कुछ भी असंभव नहीं है।
संभव कुछ भी नहीं आरबी साहब।
एग्जैक्ट। देखिए, असंभव कुछ नहीं है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि एक एंटी कन्वेंसी फैक्टर वहाँ हरियाणा में भी और महाराष्ट्र में भी दोनों जगह काम कर रहा था। पब्लिक वहाँ पर परेशान थी और मोदी जी का अपना एक भी अटैक, उनका जो है ना अटैक की पोजीशन में आते हैं और attack is the best defence. और Congress अपने आप को एक्चुअली डिफेंस नहीं कर पाती, वो सरेंडर कर देती है। सबसे बड़ा जो रीजन है आगे बढ़ने का BJP का, वो यही है कि Congress अपने आप को सरेंडर कर देती है, सरेंडर उनका अटैक का पोजीशन होता है और वो आगे बढ़ जाते हैं। इतना सा फर्क है बस। अदरवाइज ये नहीं है कि भाई सौ दिन में कोई सारा कुछ विकास हो गया, सौ दिन में सब कुछ हो गया, वो पॉसिबल नहीं है।
ठीक, ठीक है, सिर्फ चेहरे की अगर यहाँ पर बात कर ली जाए, आ रहा हूं मैं आपके पास दीजिए, सिर्फ चेहरे की अगर बात ना कर ली जाए, थर्टी परसेंट हमारे पास जाट वोटर है। अगर मैं हरियाणा की बात करूं, हुड्डा साहब अगर थर्टी परसेंट वोट पर फोकस कर रहे हैं तो सेवेंटी परसेंट वोट पर शायद मोदी साहब फोकस कर रहे हैं।
नहीं, मोदी साहब को अगर स्टेट में लोग वोट करेंगे, मोदी जी के नाम पे अगर वोट करेंगे तो आपकी बात ठीक हो सकती है। लेकिन ये प्री आप ये एग्जिट पोल की बात कर रहे हैं और एग्जिट पोल में मैं काफ़ी कुछ सहमत हूँ, वो भाई जो बैठे हैं हमारे तीसरे नंबर पे, मैं उनसे सहमत हूँ, क्योंकि जो हरियाणा की जनता अगर वोट उस बात पे करेगी तो क्या क्या रिजल्ट है, क्या दिया है, क्या डिलीवर किया है, सेंटर में भी क्या डिलीवर किया है, सिवा गुमराह करने के, झूठ बोलने के और जो ऐसे स्वप्न दिखाने के जो कभी पूरे हो ही नहीं सकते हैं, उसके अलावा बात क्या है। और अगर आप उनकी बात कर रहे हैं, अगर हमारे फेसेस तो हैं, चाहे वो आप किसी भी सेंस में उन फेसेस को लें, आप अपनी डेफिनेशन दें उसके लिए, लेकिन इनके फेस तो बताइए। अभी तो आप एक कितनी अच्छी बात उन्होंने कही हुड्डा साहब ने, उन्होंने कहा आपने 45 कैंडिडेट खड़े किए हैं और 60 की आप बात कर रहे हैं। ऐसा तो कभी नहीं हुआ कि जब आप 100% रिजल्ट की बात कर रहे हो और 150% रिजल्ट आया हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वहाँ जो पोजीशन है इनकी, तीसरे नंबर की पोजीशन है, तीसरे नंबर पर आएंगे,
थर्ड पोजीशन पर आने वाले।
नहीं, ये Congress लोकसभा चुनाव में भी ये सरकार बना रहे थे और विपक्ष के लायक भी नहीं रहे। हम उस चर्चा, देखिए अब चुनाव हो चुका है सुमित जी, और मतपेटी में जो है मशीन में सबका वोट है, अब उसमें कहने की जरूरत नहीं है कि कुछ उसमें परिवर्तन हो जाना है, हम आप यहां कहेंगे। लेकिन सिर्फ मैं दो तीन चीजें कहना चाहता हूं। ये कौन सा ऐसा, किस चेहरे की आप बात कर रहे हैं, कौन सा चेहरा होता है? भारतीय जनता पार्टी का एक आम कार्यकर्ता और Congress पार्टी के बड़े से बड़े जो नेता हैं उसके समान है। आप कहते हैं भारतीय जनता पार्टी में मनमुटाव होता है, बार बार हुड्डा साहब कह रहे हैं उनके झगड़े सामने आ जाते हैं। ये अच्छी लोकतंत्र की परंपरा है, इसको पॉजिटिव वे में क्यों नहीं देखते आप? नहीं, एक मिनट, एक मिनट, नहीं आपको मैं नहीं, हुड्डा जी के सवाल का जवाब आपका आकर एक मिनट, नहीं निश्चित
सवाल सवाल ले लेते हैं, सवाल।
मे, मेरा एक मेरा आपसे एक सवाल है, क्या आप चौटाला के साथ जाएंगे अब इस हालात में? ये
वहां चौटाला जी के साथ जनता ने जाने के लिए हमको आदेश नहीं, उसने कहा कि हम बहुमत के साथ, अगर मगर नहीं है। और दूसरे मैं एकदम
का सर्वे पे बात हो रही है, SudarshanNews ने सर्वे किया है, उसके आधार पर
हम किसी भी, हम किसी भी भ्रष्टाचारी के साथ नहीं जा रहे हैं, सुन लीजिए चैनल पे कह रहा हूं। और दूसरी चीज जो हुड्डा जी कह रहे थे विवाद, देखिए हम बार बार एक निवेदन करते हैं, पता नहीं क्यों, कि सरकार और संगठन में जमीन आसमान का अंतर है। सरकार बहुमत से चलती है और संगठन और परिवार सहमत से चलते हैं। दस बार कहा हूं, सुनिए और सुनिए, आप, आप भी परिवार के सदस्य हैं, आप परिवार के सदस्य हैं, आपके परिवार में सहमत बनाने के लिए टुनपुन होती है।
सुदेश जी, सुदेश जी की बात ले लेते हैं, सुदेश जी,
देखिए, मैं, मैं, मैं आपको बताऊं, आपने बहुत, आपने बहुत हॉट डिस्कशन कर दिया है। मैं आपको बताऊं कि, अ, जो सर्वे होते हैं ना, सर्वे देखिए, मैक्सिमम सर्वे जो हुए होंगे वो 3 या 4 बजे क्लोज हो गए होंगे। और आपको पता है जो हायर परसेंटेज ऑफ वोटिंग हुआ है ये आपको लास्ट में जाके हुआ है। और मैं आपको बताऊं कि जो हायर परसेंटेज ऑफ वोटिंग हुआ है 73% हरियाणा में और 64 प्लस जो महाराष्ट्र में हुआ है, हायर परसेंटेज ऑफ वोटिंग जब भी होता है तो लोग या तो किसी को हराने के लिए आते हैं या तो किसी को जिताने के लिए आते हैं। लोकसभा चुनाव में भी आपने देखा इतना हायर परसेंटेज ऑफ वोटिंग लोग मोदी को लाने के लिए वोट किए।
जी, इस बार की जो वोटिंग है 2009 के मुकाबले वो तो लगभग एक जैसी, एक दो परसेंट का फर्क पड़ा है।
नहीं, लेकिन, लेकिन 2009 के बनिस्बत ये जो हरियाणा में जो वोटिंग हुई है ये बहुत ज़्यादा वोटिंग हुई है, इतना नहीं हुआ था, इमरजेंसी के समय हुआ था। लोग बोल रहे हैं लोकसभा चुनाव में इतनी वोटिंग हुई थी, तो जो वोटिंग परसेंटेज मेंटेन है, और ये भी आपको देखना पड़ेगा वुमेन बहुत संख्या में आई है, तो आप ये मान के चलिए कि ये वोट किसी को जिताने के लिए आ रहा है। और जो आपने दिनेश जी से पूछा प्रश्न, मुझे लगता है कि Narendra Modi ने बहुत साफ किया अपने भाषणों में कि वो आईएनएलडी के साथ नहीं जाएंगे। और मुझे लगता है कितने भी आप कयास लगा लीजिए, BJP अगर आईएनएलडी के साथ जाती है तो BJP का एंटी करप्शन का जो प्लैंक है, जो ऑनेस्टी का प्लैंक के लिए हुए हैं, वो धराशायी हो जाएगा। तो मुझे नहीं लगता कहीं से भी कि आईएनएलडी के साथ ही जाएंगे।
चलिए आज जी, एक मिनट आ रहा हूं साहब आपके पास। जी,
एग्जिट पोल पे ही एक सवाल है कि पांच बजे तक 63 पॉइंट परसेंटेज थी, तिरसठ परसेंट वोटिंग थी, और छह बजे 73 परसेंट। तो क्या सर्वे पांच बजे किए गए या छह बजे के बाद आपने सर्वे किया, किस वक्त किया?
सर्वे, सर्वे का सवाल जो आ रहा है यहाँ पर, सर्वे का जो हमारा सवाल आ रहा है, बिल्कुल वो आपको बता दें कि सुदर्शन न्यूज ने किस तरीके से सर्वे किया है। सुदर्शन न्यूज के सीईओ आरपी सिंह साहब मेरे साथ मौजूद हैं, अ, उनसे जानते हैं कि सुदर्शन न्यूज ने किस तरीके से यहाँ पर सर्वे किया है। पूरा जो एक्सप्लेनेशन है उनसे हम ले लेते हैं, कितनी मेहनत हमने आरपी सिंह जी ने, अ, पूरे पैनल के साथ यहाँ पर मेहनत की है। आरपी साहब, हमारे पैनलिस्ट भी जानना चाहते हैं और हमारे दर्शक भी जरूर जानना चाहेंगे, हमने जो यहाँ पर सीटें दी हैं वो किस तरीके से दी।
देखो सुमित, इसमें एक हम लोगों ने बहुत ही साइंटिफिक तरीका इसमें अपनाया और जैसा कि ये बार-बार लोग पूछ रहे हैं, उस सर्वे में हमने हरियाणा के 21 डिस्ट्रिक्ट लिए और 36 डिस्ट्रिक्ट हमने महाराष्ट्र के लिए, और हर जगह एक सैंपल जिस तरह का सर्वे होता है, एक सैंपल हम लोगों ने 200 आ, का लिया। तो अगर इस तरह से देखें तो 200 इंटू फिफ्टी सेवन हम लोगों ने 11,400 लोगों के सर्वे किए। अगर 11,400 लोगों के सैंपल सर्वे, एक सर्वे जो एग्जिट पोल जो है वो हमेशा एक ओपिनियन है लोगों का। लोगों से हमने प्रश्न पूछे, हमारे जो रिपोर्टर फैले हुए हैं इन सारे क्षेत्रों में उन्होंने प्रश्न पूछे, उसके बिहाफ पे ये बना। और जो हम देख रहे हैं, जो मेरे से अभी ये पूछा गया कि ये एक घंटे दो घंटे, हम लोग इसको 6 बजे तक लिए, और जो ग्रुप ऑफ एनालिसिस थे उन्होंने तुरंत इसको कंप्यूटर की सहायता से इसको आ, बनाया और ये सामने है। इसमें एक बात और भी सुमित मैं कहना चाहूंगा, वो ये है कि 10% आगे पीछे कोई भी सर्वे हो सकता है, वो लिखे नहीं, लेकिन पहले जरूर ये बात कही जाती थी, सी वोटर जब शुरू हुआ, जब सब जगह शुरू हुआ, तो पहले स्टार लगा के जरूर ये कहा जाता था कि 10% इसमें आगे पीछे स्विंग हो सकता है। हम लोग बिल्कुल क्लियर कह रहे हैं और सर्वे वाले उसको क्लियर ना बोले, लेकिन हम लोग इसको बिल्कुल क्लियर कह रहे हैं।
हम इसमें क्लियर बता रहे हैं, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया आरपी साहब। बिल्कुल, ये जो सर्वे हमने यहाँ पर किया है उसका पूरा आकलन हमने आपको बता दिया, आरपी सिंह सुदर्शन न्यूज के सीईओ। और एक चीज मैं यहाँ पर और कहना चाहूंगा, लोकसभा चुनाव में जब हमने सर्वे किया था, सुदर्शन न्यूज इकलौता ऐसा चैनल था जिसने 300 से ज्यादा सीटें BJP और उसके सहयोगियों को दी थी। आकलन आप लोगों पर है, 19 तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद इस सर्वे का जो पूरा रिजल्ट है वो भी आपके सामने होगा। लेकिन अब जो पूरी वोटिंग है वो खत्म हो चुकी है, ईवीएम मशीनों में तमाम उम्मीदवारों की किस्मत कैद हो चुकी है। 19 तारीख को रिजल्ट आ जाएगा और जनता जो है वो मोहर लगा चुकी है। लेकिन सुशासन को वोट मिलेगा या सिंपैथी को, सवाल यह है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। बैक टू you आदेश।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि आज जिस तरीके से मतदान हुआ है, चौसठ फीसदी महाराष्ट्र में मतदान हुआ है और तिहत्तर फीसदी जो है वो हरियाणा में देखा गया है। इस मतदान संख्या जिस तरीके से बढ़ी है, इसकी तस्वीर क्या निकलेगी वो 19 तारीख को जनता के सामने होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमान का हमसे जुड़ने के लिए। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, जय हिंद।